हेलो दोस्तों, मैं अशोक आपका स्वागत करता हूं मेरे चैनल transportadda पर। तो दोस्तों कैसे हैं आप? दोस्तों जैसे कि आपको पहले भी अपडेट किया गया है, ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड कोई भी न्यूज़ जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की डेट है दोस्तों 19 मार्च 2020। तो दोस्तों आज की जो ट्रांसपोर्ट न्यूज़ है वो जो है ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर के द्वारा एक बयान दिया गया है और उन्होंने एक रिपोर्ट जारी की है। तो क्या है वो रिपोर्ट दोस्तों, उसे जानने के लिए मेरे जो वीडियो का है पूरा देखिए। तो दोस्तों शुरू करते हैं। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने बताया कि नया मोटर वाहन कानून लागू होने के बाद से सड़क हादसों में होने वाली मौतों में काफ़ी कमी आई है और पंद्रह हज़ार लोगों की जो है जानें बचाने में कामयाबी मिली है। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि शराब पीकर गाड़ी चलाने वालों से जो दुर्घटना होती है, दुर्घटनाओं पर रोक लगाने के लिए उन्होंने काफ़ी उपाय किए हैं। दोस्तों नितिन गडकरी ने गुरुवार को लोकसभा में बताया कि देश में पिछले साल नया मोटर वाहन कानून लागू होने के बाद से पंद्रह हज़ार लोगों की जो जानें हैं बचाने में सरकार सफल रही है और इसके साथ ही इससे विभिन्न राज्यों में सड़क हादसों में होने वाली मौतों में काफ़ी कमी दर्ज की गई है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने लोकसभा में प्रश्नकाल के दौरान बताया कि नया मोटर कानून लागू हुए सिर्फ पाँच महीने हुए हैं और इसके चलते पंद्रह हज़ार लोगों की जान बचाई जा चुकी है। उन्होंने आंकड़ों का हवाला देते हुए बताया कि साल 2016 में देश भर में सड़क हादसों में एक लाख पचास हज़ार सात सौ पिचासी, साल 2017 में एक लाख सैंतालीस हज़ार नौ सौ तेरह और साल 2018 में एक लाख इक्यावन हज़ार चार सौ सत्रह लोगों को जान गंवानी पड़ी थी। लेकिन नया कानून पास होने के बाद से सड़क हादसों में काफ़ी कमी दर्ज की गई है। इसके बाद गुजरात में सड़क हादसों में होने वाली मौतों में चौदह परसेंट कमी आई है, उत्तर प्रदेश में तेरह परसेंट, मणिपुर में चार परसेंट और आंध्र प्रदेश में सात परसेंट कमी आई है। महाराष्ट्र में छः परसेंट, हरियाणा में एक परसेंट और दिल्ली में दो परसेंट की कमी आई है। दोस्तों उन्होंने एक अन्य सवाल के जवाब में यह भी बताया कि वाहनों के लिए जो जारी किए जाने वाले फास्टैग है, फास्टैग की आपूर्ति में कोई कमी नहीं है। इसके अलावा ड्रंक एंड ड्राइविंग से होने वाले दुर्घटनाओं पर भी नितिन गडकरी ने जो है बयान दिया है। दोस्तों उनके अकॉर्डिंग सड़क परिवहन और जो राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी है, उन्होंने गुरुवार को लोकसभा में यह बताया कि 2016 से 2018 के दौरान तीन वर्षों में देश में शराब पीकर गाड़ी चलाने के लिए चालीस हज़ार नौ सौ तिरासी दुर्घटनाएँ हो चुकी है। तो गडकरी ने गिरधारी यादव और रमा देवी के प्रश्न के लिखित उत्तर में 2016 से 2018 के दौरान शराब पीकर गाड़ी चलाने के कारण हुई दुर्घटनाओं के आंकड़े दिए।
उन्होंने बताया दोस्तों, मोटर वाहन अधिनियम 1988 की धारा एक में शराब पीकर गाड़ी चलाने के अपराध के लिए कारावास या जुर्माने की सज़ा या दोनों के प्रावधान है। गडकरी ने कहा कि उनके मंत्रालय ने शराब पीकर गाड़ी चलाने से दुर्घटनाओं पर रोक लगाने के लिए और भी काफ़ी उपाय किए हैं दोस्तों। तो दोस्तों, ये थी आज की ट्रांसपोर्ट न्यूज़। ऐसी और न्यूज़ जानने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते।